नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RJ nursing academy. Friends, आज बात करने वाले एक न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में, जिसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट कि इसमें All India candidates apply कर सकता है। तो क्या है इसकी प्रोसेस, कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना, सारी डिटेल से बात करेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो स्टार्ट करते हैं इस वैकेंसी के बारे में। तो फ्रेंड्स, जो वैकेंसी है इसको Bhopal memorial hospital and research centre के द्वारा वैकेंसी को निकाला गया है। अब वैकेंसी के बारे में बात करने के लिए सबसे पहले इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है और ये इंटरफेस इसमें आपके सामने खुल जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं कि आपको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का जो टैब है इसमें आपको क्लिक करना है। रिक्रूटमेंट के टैब में क्लिक करने के बाद में जो वैकेंसी का ऑप्शन दिया गया है इसमें आपको क्लिक कर लेना है। तो इसके अंदर जो नेक्स्ट इंटरफेस होगा, इस वैकेंसी की जो डिटेल है वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। ओके, सारी जितनी भी वैकेंसी है सारी इसमें दी गई है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो दिया गया है इसमें यहाँ से आपको क्लिक करके या तो इसमें से या यहाँ पे आपको क्लिक करके इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना है। स्टार्टिंग डेट है चौदह आठ दो हज़ार बीस और एंड है इसका जो लास्ट डेट है वो अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार बीस रहने वाली है। ओके, तो इसके बारे में बात कर लेते हैं, यहाँ से आप डाउनलोड करना है और इसका जो नोटिफिकेशन है वो पूरा इसके अंदर फॉर्म भी आपको दिया गया है, कैसे आपको अप्लाई करना वो मैं आपको बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि बता दिया है, Bhopal municipal sorry memorial hospital and research centre के द्वारा वैकेंसी को निकाला गया है। वैकेंसीज दी गई है, नर्सिंग ऑफिसर्स की वैकेंसी है, कॉन्ट्रैक्ट बेस होने वाली वैकेंसी है। लास्ट डेट इसका अट्ठाईस अगस्त 2020 रहने वाला है। ये वैकेंसी तीन महीने के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेस वैकेंसी है, बट जब तक इसका कोई परमानेंट वैकेंसी नहीं आती तब तक इसको आपको जो टाइम पीरियड है उसको आगे, आगे बढ़ा दिया जाएगा। ओके, नेक्स्ट है जो पोस्ट है इसके बारे में बात कर लेते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी है एट पोस्ट। पोस्ट है नर्सिंग ऑफिसर्स की, जिसमें इसको अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से डिवाइड किया गया है। पर मंथ की अगर सैलरी की बात करें तो पर मंथ आपको इसमें चौवन हज़ार रुपये पर मंथ आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। educational क्वालिफिकेशंस की अगर बात करें तो बीएससी नर्सिंग और जीएनएम किए हुए कैंडिडेट्स अप्लाई अप्लाई कर सकता है। ओके, कोई से भी स्टेट नर्सिंग काउंसिल का इसमें रजिस्ट्रेशन हो आप अप्लाई कर सकते हो। BSc nursing, post basic BSc nursing और जीएनएम कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकता है। इसमें बीएससी नर्सिंग और post basic BSc nursing candidates है उनके लिए कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, बट जो जीएनएम कैंडिडेट्स है उनके लिए 50 बेडेड हॉस्पिटल का वन ईयर का इसमें एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड रखा गया है। एज लिमिट की बात करें तो 30 ईयर से आपका एज ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
जो रूल सेंट्रल गवर्नमेंट फॉलो करता है वही ये भी फॉलो करने वाला है। फिजिकल फिटनेस आपका कंप्लीट होना चाहिए, ओके। और एप्लीकेशन फॉर्म है आपको ऑफलाइन सेंड करना है, ओके। और इसकी जो वेबसाइट है आपको घेरे के अंदर दिखाई दे रही है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अगर एप्लीकेशन फीस की बात करें तो five hundred rupees for general और ओबीसी कैंडिडेट्स या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए इसमें रखी गई है। एससी, एसटी और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए इसमें कोई भी फीस नहीं रखी गई है। और जो पर्सन विद डिसेबिलिटी है उसके लिए भी इसमें फ़ीस नहीं रखी गई है, ओके। और जो 500 है उसका आपको डीडी बनवाना है। और आपको जो लास्ट डेट है 28 अगस्त 2020, उससे पहले आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म है जो हार्ड कॉपी है उसको कंप्लीट फुली फिलअप करके सेंड कर देना है। और जो लिफाफा आप सेंड करने वाले हो उसके अंदर ऊपर आपको लिखना है applications for the post of nursing officer on contract basis, okay, ये आपको उसके ऊपर लिख देना है। और जितने भी आपके पास में डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी कॉपीज आपको सेल्फ अटेस्टेड करके आपको सेंड करना है। ये इसमें प्रॉपर आपको ध्यान में रखना है, ओके, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं कि वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट बेस है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है। और 28 अगस्त लास्ट डेट है। और आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, जैसे ये पीडीएफ डाउनलोड करते हो इसी में आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलने वाला है। हार्ड कॉपी को आपको कहाँ पे सेंड करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। नहीं, जो डीडी है वो आपको Bhopal memorial hospital research centre के नाम से आपको बनवाना है, 500 रुपीज़ का। और इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको इस एड्रेस पे सेंड कर देना है। ये एड्रेस दिया गया है, इसमें आपको सेंड कर देना है। और इसका एप्लीकेशन फॉर्म आपको कंप्लीट फुली फिलअप करना है। डीडी नंबर यहाँ पे आपको लिखना है, अमाउंट भी लिखना है, नेम ऑफ द बैंक और डेट आपको इसमें फिलअप कर देना है। सारी डिटेल आपको इसमें भरना है और इसको लिफाफे के अंदर पैक करके आपके सारे डॉक्यूमेंट्स सेंड कर देना है। तो फ्रेंड्स, ये थी इस वैकेंसी, एक छोटी सी वैकेंसी के बारे में। तो फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ comment बॉक्स में ज़रूर comment करें, रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। ओके फ्रेंड्स, धन्यवाद।